स्वामी नायन हरे वच्चनाम्रत गडडा प्रथम प्रक्रणनु चोथू नारज्जीना जेवी इर्षा करवानूं। स्वामी नायन हरे संवत अरार्सोने चोंतेरना माक्षर सुधी सप्तमिने दिवस। श्रीजी महाराज शीगडडा मज्ये दादा काचरना दर्बारमा विराजबानता अने सर्व स्वेत्वस्त्र दारण कर्या हता अने पूताना मुखार विन्दियागर साधू तथा देश देशनारी वक्तनी सवा भराईने बैटी हती। पथी श्रीजी महाराज बोल्याजे भगवान ना भक्तने परस पर इर्षा न कर्वी। त्यारे अनन्दानन स्वामे बोल्याजे हे महाराज इर्षा तो रहे छे। त्यारे श्रीजी महाराज बोल्याजे इर्षा कर्वी तो नारत जीना जेवी कर्वी। जेम एक समय ने विशी नारत जी अने तुमरू इबे वैकूंट ने विशी लक्ष्मिनायन ना दर्षन करवा गया। ते लक्ष्मिनायन अगर तुम्रू एक गान कर्य। तेने करीने लक्ष्मी जी तथा नारायन इबे प्रसन थैने तुम्रूने पोताना वस्त्र अभू शनाप्या। त्यारे नारत जी ने तुम्रू उप इर्षा आवी जे, हूं तुम्रूना जेवी गानविद्या शिकूं, औने बग्वान ने प्रसन करूं। पची नारत जी गानविद्या शिकता हवा अने भगवान अगर गाता हवा त्यारे भगवाने कहुं जी तमने तुरुना जेव गाता नथी आवड़तू पची वरी शीव उपर तप करीने शीव सकी वर पामीने गानविद्या शिखीने भगवान अगर गावता हवा तो पण भगवान एनी गानविद्या उपर प्रसन्न न थया एवी रिते साथ बनवन तरसुधी गानविद्या शिख्या अने भगवान अगर गाया तो पण भगवान प्रसन्न न थया पची तुमरुपा से गानविद्या शिख्या अने स्रीकस्ण बगवानागर द्वारीका मा गालता हवा त्यारे स्रीकस्ण बगवान प्रसंद न थया अने पोताना भस्त्र अलंकार नारज्जी ने आप्या क्यारे नारज्जी तुबरु साते इर्षा मेली माटे इर्षा करवी तु एवी करवी जे जे अनी उपर इर्षा होए तेना जेवा गूण ने ग्रहन करवा अने पोताना अवगूण ने त्याक करवा अने तेव न थवाई अने इर्षाय करिने भगवान ना भक्तनों द्रो थाई तेवी इर्षानों तो भगवान ना भक्तने सर्व प्रकाले त्याक करवो गिती वचन्नाम्रतं एवी रीते गड़डा प्रथम प्रक्रणनूं चोथु वत्नाम्रत जेते थां